नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, Germany ने एक बार फिर से सारी हदें पार कर दी हैं और एक बार फिर से वो भारत के विरोध में उतर आया है। लेकिन Germany का ये विरोध भारत को तो बहुत ही कम नुकसान देगा, लेकिन शायद ये दुनिया के जो करीबन सौ से भी ज़्यादा गरीब देश हैं उन्हें पूरी तरीके से ले डूबेगा। इसलिए Germany की दुनिया भर में जोरदार आलोचना की जा रही है और दुनिया के जो गरीब देश हैं वो तो लिटरली Germany को कोस रहे हैं। लेकिन Germany फिर भी टस से मस होने को तैयार नहीं है। उल्टा वो भारत के खिलाफ पूरे यूरोप को इकट्ठा करने में जुट गया है। तो ऐसा क्या कर रहा है Germany, वो तो मैं आपको बताऊंगा। इस साथ ही भारत पर क्या इफेक्ट होगा और पूरी दुनिया क्यों Germany के खिलाफ खड़ी हो गई है और भारत का साथ क्यों दे रही है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे साथ आप इस वीडियो में तक बने रहिएगा और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आपको याद होगा कि कल मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया था कि भारत ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यूटीओ में एक प्रस्ताव दिया था। प्रस्ताव ये कि जी भारत में बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रियां हैं, कंपनियां हैं जो वैक्सीन बना सकती हैं, लेकिन उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो रिसर्च करके नई वैक्सीन तैयार कर दें, या फिर इतना पैसा भी नहीं है कि जो पश्चिमी देशों की बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उनसे उनकी वैक्सीन का फॉर्मूला खरीद कर वैक्सीन बना सके। तो ऐसे में भारत ने यह कहा कि जी अभी के लिए जो तमाम देश हैं ये एक साथ आ जाएं, दुनिया से अगर कोरोना को ख़त्म करना है तो जितनी भी बड़ी कंपनियां हैं जैसे कि Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson, इनके जो पेटेंट है वो रद्द कर दी जाएं। इससे ये होगा कि बिना फॉर्मूला खरीदे हुए भी जो भारत की बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां हैं ये दोबारा फिर से वैक्सीन बनाना शुरू कर देंगे और भारत ना सिर्फ अपने आप को बल्कि पूरी दुनिया को कुछ ही महीनों के अंदर वैक्सीन प्रोवाइड करा देगा और पूरी दुनिया वैक्सीनेट हो जाएगी तो कोरोना भी खत्म हो जाएगा। लेकिन इस प्रस्ताव के पास होने से सबसे ज्यादा नुकसान होना था अमेरिका का। अमेरिका की करीबन चार कंपनियां हैं जिनकी वैक्सीन है, जिनका प्लान ये था कि आने वाले समय में वैक्सीन बेचकर अरबों डॉलर वो कमा लें। लेकिन जो बाइडन ने एक साहसिक कदम उठाया कल और कह दिया कि जी हम भारत के साथ हैं, भले ही हमारा नुकसान हो जाए, भले ही हमारी कंपनियां डूब जाएं, लेकिन ये जो प्रस्ताव है भारत का ये हम इसका समर्थन करते हैं ताकि दुनिया जल्द से जल्द कोरोना से उबर जाए। और जो बाइडन की इसको लेकर काफी तारीफ भी हुई पूरी दुनिया भर में। यहां तक कि भारत की जो विदेश मंत्रालय है उसने भी प्रेस नोट जारी करके जो बाइडन की तारीफ करी है इस कदम पर। ऐसा लग रहा था सभी को कि अब यह प्रस्ताव आसानी से पास हो जाएगा, क्योंकि जिसे सबसे ज्यादा नुकसान था अमेरिका वो राजी हो गया है, बाकी किसी को कोई मतलब नहीं है, सब तैयार हो जाएंगे। लेकिन अंत समय में Germany अब भारत के सामने आ खड़ा हुआ है और Germany ने कहा है कि हम इस प्रस्ताव के समर्थन में नहीं है। इवन पूरे यूरोपियन यूनियन में Germany इस समय लॉबिंग कर रहा है कि भारत के इस प्रस्ताव का विरोध किया जाए और इसको लेकर Germany ने अपने कई सारे तर्क दिए हैं, लेकिन सच्चाई कुछ अलग ही है। मैं आपको बताता हूं। पहली सच्चाई तो यह है कि Germany लिटरली भारत से इस समय जला हुआ है। आपको याद होगा एक हफ्ते पहले भी Germany की जो चांसलर हैं एंजेला मर्कल, जिस तरीके से हमारे यहाँ पर प्रधानमंत्री होता है, Germany में चांसलर होता है, तो उन्होंने कहा था कि काश हम भारत को इतना बड़ा मेडिकल मैन्युफैक्चरर ना बनने देते, वर्ल्ड फार्मेसी ना बनने देते। और देखिए भारत का उभार Germany जैसे देशों के गले से कैसे नीचे उतरेगा। भला ये तो भारत जैसे देशों को अपने पैर की जूती समझते थे, गरीब समझते थे, अब इन्हें लग रहा है कि ये आगे कैसे निकल गए हमसे, तो इसलिए इनकी चिढ़ जायज है। दूसरी बात ये कि जो अमेरिकन कंपनी है उन्होंने लगभग हर देश को अप्रोच किया है कि जी इस प्रस्ताव का समर्थन ना दिया जाए। ब्रिटेन ने भी साफ मना कर दिया कि जी नहीं, हम समर्थन देंगे भारत को। लेकिन Germany को यह लग रहा है कि अगर हमने अमेरिकी कंपनियों का समर्थन कर दिया तो फिर ये हमारे यहाँ पर फैक्ट्रियां लगाएंगे, हमको वैक्सीन पहले देंगे। तो इस लालच में, इस छोटे से लालच में वो उन गरीब मुल्कों को खत्म करने पर तुले हुए हैं जो बेचारे वैक्सीन खरीद ही नहीं सकते। और Germany इस बात को नहीं समझ रहा, छोटी सी बात है कि अगर आज की तारीख में आप पूरे Germany को वैक्सीन दे दो, लेकिन Germany फिर भी कोरोना फ्री नहीं होगा। क्यों? कारण उसका यह है कि जो वैक्सीन है वो कितना ज़्यादा इम्यूनिटी देती है, छः महीने, साल भर, उसके बाद फिर से वैक्सीन देनी पड़ती है। तो इसलिए जब तक पूरी दुनिया को वैक्सीनेट नहीं किया जाएगा एक साथ, तब तक कोई भी देश कोरोना फ्री नहीं होगा, वरना हर साल हर व्यक्ति को वैक्सीन लगवानी ही लगवानी पड़ा करेगी, एक डोज कम से कम। तो इसलिए इसका सबसे बेस्ट सोल्यूशन है कि एक साथ पूरी दुनिया को वैक्सीन दी जाए, और ये सिर्फ भारत ही कर सकता है। लेकिन Germany इस समय सिर्फ और सिर्फ भारत के विरोध में इस हद तक अंधा हो चुका है कि वो इस छोटी सी बात को समझने को तैयार है ही नहीं। तो अब Germany का इलाज है क्या? तो Germany का इलाज है अमेरिका। अब उम्मीद यह है कि जो अमेरिका है वो Germany के कान मरोड़े और उसे सही लाइन पर लाए, तभी Germany इस पर राजी होगा। आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.